आज हम चंडीगड के मलोया में खड़े हुए है जहां पे गवालो की कलोनी है और वहां पे दिये जो है है वो बनाई जा रहे हैं मिरे देख सकते हैं इंस टास्वीरों में कि दिये जा रहा है जहां पे आज चायनिज मले मार्किट में पूरी पूरी अपनी चाप बना लिये आगे हैं जहां पे ऐसे दिये itself दियो में पानी डाले और वच जल जाते हैं लेकिन हमारी दिवाली तब तक दूरी है जब तक हम मिट्टी के दिव में तेल डालके जला लेक earned जिनके पीछे इतनी महनत लगती हैं आप तस्विरों में देख सकते हैं कि यह दिवाला 論 कि इतनी स्विर कि ब्रकूंदों लाहलिए को शुरू कि सुरेंद्र कुमार और आपको यहां पर बनाते हो कितने साल म mão है मेरे को तो तीस साल होती पापा, ऑम्मी को 60 साल तो आपका शुरू से काम यही है तो दीए बना रहे हो आप दीवाली का तो हर नजजी का रहा है और आपको कितना लग रहा है कि अब बिकरी हो सकती है अब कि बार बहुत ही जाजा चांस कम है क्योंकि लोग मुहमबतियां चाइनिज आइटम यह अगर वगार बाहर से और कु जाते हैं लेकिन दिवाली पर जब हम दिये लगाते हैं वो मिट्टी के दियों से ही हमारे घर की रोशनी जो है वो जो यह बिजली वाले दिवें उनमें पाणी डालो और दिवा मुहमबतिय सी चस जाती है बाकि पूजन ही मिट्टी का होता है यह आपने बहुत सही है कि प तो आपको डिवाली का सीजन है अपने अभी तक जो माल तियार किया है आपको कितना लग रहा है कि सारा भीकेगा नहीं नहीं बच जाता है यह तो अपनी दुकानों के लिए बनाते हैं बार तो बिकरी बंद होगी है ना बार लोग और आइटम आने लग गया और दिन में कित आप डीलर को कितना माल बेच पाते हैं ज्यादा खास नहीं है बस रोटी पणी चल जाए वह होता है तो यह थे सुरिंदर जी जिनके साथ हमने बात की हैं और इनकी मेहनत आपने देखी हैं कि किस तरह यह दिये इन्होंने बना के रखे हुए यहां पे और परशाशन से इन इनकी मेहनत को भी आगे लेकर आए और इनके एरिये को भी ज्यादा जो है वो पॉलिश करें अर्थप्रकाश टीम के साथ मैं शीना कैमरामन मनीश के साथ ताजा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अर्थप्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें